हेलो फ्रेंड्स मैं मोनिका सिंग आज आप लोगों को बटाने वाली हूं कि कैसे हम Eclipse इंस्टॉल कर सकते हैं विंडोस 10 पर वेल विंडोस 7 और विंडोस 8 इन सब पर भी सेम प्रोसेस है बत मैं आप लोगों को आज विंडोस 10 पर इंस्टॉल करके दिखाने वाली है उसके लिए पहले हम इन डाउंडोड करेंगे Eclipse तो वी विल क्लिक टू इंटरनेट एक्स्प्लोरर आप कोई भी प्राउजर ओपें कर सकते हैं इसमें आपको सुवीधा लगता हो सो मैं यहां सर्च बार में लिखूंगी डाउंडोड एक्लिप्स तो हम देख सकते हैं यहां नीचे में ओप्शन्स आया है तो मैं एक्लिप्स www.eclipse.org यानि कि एक्लिप्स के जो ओफिशियल डाउंडोड पेज है वही से मैं डाउंडोड करूंगी सो मैं यहां क्लिक की हूँ अब मैं यहां डाउंडोड 64 bit पर क्लिक करूंगी क्योंकि मेरा 64 bit Windows है इसलिए मैं इसे क्लिक करूंगी हमें यहां डाउंडोड ओप्शन पर क्लिक करूंगी तू स्टार्ट मैं डाउनलोड बत क्योंकि मैं अल्रेदी डाउनलोड कर चुकी हूँ Eclipse तो मैं इसे अभी डाउनलोड नहीं करूंगी हां मैं क्लेक कर दूंगी ओके नाओ डाउनलोड होने के बाद मैं डाउनलोड फोल्डर में जाकर श्टोर हो गया है तो मैं नाओ लिक्टेश, म्ठाइब रिम्टेश, मैं लोड़ कर दो दाला है । मैं अल्योड के इकलिप्स न्स्तार्ण म benefic सेस but all you have to do is to have patience आप लोगो को सब्र करना परेगा थोड़ा आप देख सकते हैं मेरा Eclipse installer रन हो रहा है and it will take little time लोगव का कर दो दोगन का कुद माता दो काई कर। खाह है ठ कि अर्च लोगन सेस्ट का दोग एक लोगन रहा है भाइब खेख सकते हैं जढ दोगन का कि बुटिए फे नड़ को दो hanging out अब आप देख सकते हैं एक विंडो ओपेन हो गया एकलिप्स इंस्टॉलर का यहां पर डिफ्रेंट ओप्सेंस दिया हुआ है एज वी ओल नो डैट एकलिप्स से हम लोग कई सारे प्रोग्रामिंग लैंगवेज हम लोग रन कर सकते है तो मुझे फिलाल यहाँ जावा डेपलॉपर्स के लिए एकलिप्स चाहिए सो मैं यहां क्लिक करूंगी अब यहां देख सकते हीं इस्टॉलेषण फॉलडर आप अपना यहां पाथ डाल सकते हैं जहां पर आप अकलिप्स को dislis क करना चाहते हैं तो मैं यहां by default जो पार्ट दिया होगा है उसे रहने दूंगी आप नीचे देख सकते हैं create start menu entry यहां इसे अगर आप click I mean select करियेगा तो यहां जब आप start करियेगा window अपना तो आपको यहां start bar में ही यहां पर आपको नजार आएगा eclipse so मैं इसे रहने दूंगी और यह click desktop shortcut यहां desktop पे आपको यहां एक shortcut create हो जाएगा अगर इसे आप click रहने आप select करियेगा तो तो वैसे हम हमें ढूनना नहीं पड़ेगा जब भी मुझे eclipse on करना है तो मैं direct desktop इस shortcut को use करके मैं eclipse run कर सकते हूँ so मैं इसे भी रहने दूंगी now I will click here in order to install my eclipse आप देख सकते है eclipse यह install हो रहा है इसके नीचे यहां cancel installation option दिया है in case अगर आप को लगा कि नहीं मुझे eclipse install नहीं करना है I wanted to cancel it तो आप यहां click कर सकते हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगी क्यूंकि मुझे eclipse installer चाहिए I want eclipse now you can see here my file is being installed वो install हो रहा है मुझे हैं झाहिए I want एंगी यहँ है और सकते हैं जे हैं कर देख सकते हैं कर दो आप सकते हैं लेके बगर सकते हैं और रहा हैं गार गो जब भीूदर में अपर चाहते हैं So now my Eclipse has been installed My Eclipse installed हो गया है So I will simply click here to launch my Eclipse installer You can see here it's Eclipse Neon 2 After being installed आप यहां नोटिस किये होंगे कि shortcut folder बन गया होगा So जब भी मुझे Eclipse run करना होगा खोलना होगा So मैं simply यहां double click करके खोल सकती हूँ आप देख सकते हैं यहां पर एक workspace create हो गया है So यहां पर आप चेंज करके कोई भी area का part डाल सकते हैं So मैं यहां by default जो area दिया गया है मैं वही रहने डूंगी आप यह नाम भी चेंज कर सकते हैं workspace Well आपको बता दूं मैं कि यह workspace एक folder बन जाएगा जिसके अंदर में आप जो भी java program अपना java project बनाएगी बनाएगा I mean वह जाकर वहां store हो जाएगा So जो by default है मैं उसे रहने डेती हूँ I will click here ok Now my file is being loading कर दो जाएगा अब आप देख सकते हैं यहां एक window open हो गया है मैं इसे maximize कर देटी हूँ ठाकि आप लोग clearly देख सके Now here you can see that different options दिया हुआ है So I will first create a new java project So I will click here उसके बाद मैं एक class बनाऊँगी और एक छोटा सा program आपको run करके दिखाऊँगी मैं project का यहां नाम ले रहती हूँ Like say hello project I will click here finish So after that आप देख सकते हैं यहां मेरा project Hello project मेरा यहां show कर रहा है इसके under मैं एक class बनाऊँगी I will create a new class Let's say class का नाम रखते हैं Hello Java Okay I guess this hello word has become my favorite word for today So I am giving it everywhere So I will click here public static environment आकि मुझे यह लिखना ना पड़े Then I will click here finish So now here यहां पर हम जब भी Java program लिखते हैं Simply notepad में या कुछ भी true वहां पर हमें import java.lang हमें package अब define करना परता है लेकिन यहां पर by default वह package defined data So we don't need to require to write those यहां हम simply एक program लिख रहे हैं जिसे hello world से hello world हम display करने के लिए program लिख रहे हैं So I will simply write here system.out .print in bracket under double quotes hello java I will click here semicolon Now in order to run this program I will click here or we can simply click here also in order to run this program or we can simply click here also here यहां इस area पर क्योंकि अभी तक मैंने एक ही class बनाया है So यहां पर इस एक ही class डिस्प्ले कर रहा है अगर हम all the classes बनाया है यहां वह भी डिस्प्ले करेंगे उसमें से हमें select करना हुग इस class को हम run करना चाहते है क्योंकि अब तक एक ही class है तो मेरा by default यह class selected है So I will click here OK Now here you can see that Hello Java This has been displayed Output आपको नीचे यहां दिखा दिया गया है Eclipse में Java program run करने का यह फाइडा है कि सब कुछ आपको एक ही window के अंदर में मिल जाएगा So यहां आपने input लिखा यहां पर आपको output display हो गया So it's very user friendly And you can see that How to use it I have shown you how to install the Eclipse How to use it Hope You have liked my video आपको मेरा विडियो अच्छा नगा होगा Or आपको प्लीच प्लीच Subscribe my channel So that I will get encouraged And install more and more videos for you all So So please Subscribe my channel And do like my video Thank you And please subscribe my video And like this one Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you